हेलो फ्रेंड्स, मैं Sanjay Kumar ESP में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप लोग कैसे हैं? बढ़िया। मैं आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास के पूर्ण पाठ्यक्रम पर चर्चा करूंगा और हम लोगों को इसके अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है, एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किस भाग से देखने को मिल रहे हैं इत्यादि का एनालिसिस भी करेंगे। और मध्यकालीन भारतीय इतिहास पढ़ाने की हमारी स्ट्रेटजी कैसी रहेगी, सारा कुछ हम डिटेल में आज के वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए बिना देरी के अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास की। यह सन 712 ईस्वी से प्रारंभ होता है, जब मोहम्मद बिन कासिम सिंध पर विजय प्राप्त करता है और यह सन 1707 ईस्वी तक चलता है, जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। अर्थात यह सन 712 ईस्वी से प्रारंभ होकर के सन 1707 ईस्वी तक चलता है। इसके बाद आधुनिक भारत का इतिहास प्रारंभ हो जाता है। आइए अब बात करते हैं एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन के ट्रेंड की। अगर हम क्वेश्चन के ट्रेंड्स की बात करें तो चार क्षेत्रों से क्वेश्चन इस समय अधिकतर पूछे जा रहे हैं। पहला है प्रशासनिक शब्दावली, दूसरा है आर्थिक शब्दावली, तीसरा है कला एवं संस्कृति, चौथा है प्रमुख युद्ध। हम पहले बात करते हैं प्रशासनिक शब्दावली की। दोस्तों, अब एग्जाम में सीधे क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं कि मुगल वंश के संस्थापक कौन थे वगैरह वगैरह। अब कठिन शब्दावली भी पूछी जा रही है, जिन शब्दों से हम लोग व्यवहारिक तौर पर परिचित नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल, आमिल का मतलब क्या है, अमीर ए कोह क्या है, अमरम क्या है, इक्ता क्या होता है, इक्तादार इजारादार किसको कहा जाता है, दंडनायक, दसवंत, दादबक, आरिज इत्यादि। इन सब प्रशासनिक शब्दावली से हम रूबरू होंगे और डिटेल में इसका अध्ययन भी करेंगे, जिससे एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन ना छूट सके। दूसरा पर बात करते हैं आर्थिक शब्दावली की। आर्थिक शब्दावली में एग्जाम्पल के रूप में पोलज एवं चाचर किसे कहते हैं, दीवान ए अमीर कोही, जजिया, चौथ, जकात, खुम्स, खराज, जरीब इत्यादि शब्दावली से हम रूबरू होंगे। तीसरे नंबर पर हम बात कर लेते हैं कला एवं संस्कृति की।
इसके अंतर्गत दिल्ली सल्तनत कालीन संस्कृति एवं विजयनगर साम्राज्य एवं मुगल कालीन कला एवं संस्कृति से अनेकों क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर हम बात करें तो कला एवं संस्कृति के तहत हम लोगों को उस समय की केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था, उस काल की अर्थव्यवस्था, मुद्रा व्यवस्था तथा शिक्षा, साहित्य, संगीत एवं स्थापत्य कला के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे और साथ ही ट्रिक भी लेकर आएंगे। आइए दोस्तों, अब मध्यकालीन इतिहास के पाठ्यक्रम पर चर्चा कर लेते हैं कि मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ। यदि हम पाठ्यक्रम की बात करें तो सबसे पहले आता है मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत। मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में अगर बात करें तो इसके तहत अल-बेरूनी द्वारा लिखी ग्रंथ तहकीक ए हिंद, हसन निजामी द्वारा लिखित किताब ताज उल मासिर, मिन्हाज उस सिराज द्वारा लिखित पुस्तक तबकात ए नासरी, जियाउद्दीन बर्नी द्वारा लिखित पुस्तक तारीख ए फिरोज शाही व फतवा व जहांदारी, इब्न बतूता का रेहला आदि रचनाओं का हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे और यह सब मध्यकालीन भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण स्रोत माने जाते हैं। यदि हम दूसरा अगर चैप्टर की बात करें तो दूसरा चैप्टर है अरबों का सिंध विजय। अरबों का सिंध विजय के तहत मीर कासिम का आक्रमण एवं देवल का पतन, मीर कासिम द्वारा सर्वप्रथम लगाया गया जजिया कर एवं दाहिर की दो पुत्रियां सूर्य देवी एवं मरमल देवी की वीरता की कहानी आदि का डिटेल से हम लोग अध्ययन करेंगे। अब बात कर लेते हैं तीसरे चैप्टर की, गजनवी तथा गौरवंश। गजनवी कौन था, यह भारत में क्यों आक्रमण करना चाहता था, मोहम्मद गौरी कौन था, इसका दास ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की शुरुआत कैसे की आदि का डिटेल से हम लोग अध्ययन करेंगे। अब आ जाते हैं चौथे टॉपिक पर, दिल्ली सल्तनत एवं सल्तनत कालीन संस्कृति की। दिल्ली सल्तनत का इतिहास लंबा है। यह सन 1206 ईस्वी से प्रारंभ होकर के 1526 ईस्वी तक चलता रहा है। इसमें हम लोग पांच वंशों का डिटेल से अध्ययन करेंगे, जैसे ममलूक वंश जो कि 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक चलता है। इसके तहत कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, सुल्ताना रजिया, नासिरुद्दीन महमूद, गयासुद्दीन बलबन, इन सब के प्रशासन, युद्ध आदि का डिटेल से अध्ययन करेंगे।
दूसरा वंश आता है खिलजी वंश, जो 1290 ईस्वी से प्रारंभ होकर 1320 ईस्वी तक चलता है। इसके तहत जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी एवं इसकी नीतियाँ, फॉर एग्जाम्पल पुलिस तथा गुप्तचर विभाग का गठन इसने किया। इसके बाजार एवं मूल नियंत्रण प्रणाली कैसी थी, भू राजस्व व्यवस्था कैसी थी, सैनिकों की हुलिया लिखने की प्रथा इसने प्रारंभ किया, घोड़े को दागने की प्रथा आदि के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। अब तीसरे वंश की बात करते हैं तो तुगलक वंश आता है। तुगलक वंश सन 1320 ईस्वी से प्रारंभ होकर के 1414 ईस्वी तक चलता है। इसके तहत हम लोग गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, जिसे बरनी ने खूनी व रक्त पिशासु कहा है, मोहम्मद बिन तुगलक के उदार शासन प्रबंध के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे एवं फिरोज शाह तुगलक कौन था, जिसे पहला सच्चा मुसलमान शासक भी कहा जाता है, इत्यादि के बारे में हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। चौथा वंश आता है सैयद वंश। यह 1414 ईस्वी से प्रारंभ होकर 1450 ईस्वी तक चलता है। इसके अंतर्गत जो शासक आते हैं वह हैं खिज्र खां, मुबारक शाह इत्यादि। इन लोगों का भी हम डिटेल से अध्ययन करेंगे। पांचवा और आखिरी वंश आता है दिल्ली सल्तनत का लोदी वंश। यह 1450 ईस्वी से प्रारंभ होकर के 1526 ईस्वी तक चलता है। इसके प्रथम शासक थे बहलोल लोदी एवं दूसरे सिकंदर लोदी, तीसरे इब्राहिम लोदी। इन सभी का हम डिटेल से अध्ययन करेंगे और इनके केंद्रीय प्रशासन, अर्थव्यवस्था, भू राजस्व व्यवस्था, मुद्रा व्यवस्था, कला एवं साहित्य, स्थापत्य इत्यादि के बारे में हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। अब पाँचवें नंबर पर आता है विजयनगर तथा बहमनी साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य जो काफ़ी ज़्यादा अपने टाइम पे चर्चित था और आज भी यह चर्चित है। विजयनगर साम्राज्य की कला, संस्कृति इत्यादि के बारे में हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। कोई ना कोई एग्जाम में विजयनगर साम्राज्य से एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिल रहा है। छठे टॉपिक की बात अगर हम कर लें तो मुगल साम्राज्य एवं मुगल कालीन संस्कृति आती है। यदि मुगल साम्राज्य की बात करें तो इसके अंतर्गत शासक मुगल सम्राट बाबर, हुमायूं, शेरशाह सूरी बीच में आते हैं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां एवं औरंगजेब के काल के महत्वपूर्ण घटनाएँ, युद्ध, शिक्षा, कला एवं संस्कृति आदि का डिटेल से अध्ययन करेंगे।
यदि हम सातवें चैप्टर की बात करें तो सातवां चैप्टर आता है सूफी एवं भक्ति आंदोलन। इसके तहत हम जितने भी सूफी संत हैं और भक्ति आंदोलन से महत्वपूर्ण व्यक्तित्व का भी डिटेल से अध्ययन करेंगे। सातवां चैप्टर आता है दक्षिण भारत का इतिहास। दक्षिण भारत का इतिहास का भी डिटेल से अध्ययन किया जाएगा। और नौवां चैप्टर आता है मध्यकालीन विदेशी यात्री। दिल्ली सल्तनत से लेकर मुगल वंश तक बीच बीच में अनेकों विदेशी यात्री आए हैं। For example Suleiman, Al Masudi, Al Biruni, Marco Polo, Ibn Battuta, William Hawkins जैसे बहुत लोग विदेशी यात्री आए हैं भारत में। इन सभी का हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। और दोस्तों, आपको यह भी बता दें कि पूरे पाठ्यक्रम में आवश्यकता के अनुसार map, diagram, flow chart, table और याद करने की ट्रिक बीच-बीच में हम लोग लाते रहेंगे। इस संपूर्ण पाठ्यक्रम में जहाँ कहीं map, flow chart, diagram, trick आदि की ज़रूरत होगी, मैं उसे आप लोगों के बीच लाता रहूँगा। आशा करता हूँ कि आप लोगों को संपूर्ण मध्यकालीन भारतीय इतिहास की पाठ्यक्रम को कवर करने की स्ट्रेटजी समझ आई होगी और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की यह श्रृंखला में लगातार लाता रहूँगा और यह लगातार जारी रहेगी। दोस्तों, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जुड़कर पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ पहले सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. नमस्कार।